Hello everyone, welcome to my channel. आज हमारे किचन में बन रहे donuts. हाँ ये donuts बिल्कुल बेकरी स्टाइल बनते हैं और वो भी without egg and without oven. तो जल्दी से जल्दी स्टार्ट करते हैं हम हमारी रेसिपी के लिए। तो चलिए मेरे साथ मेरे किचन में। उसके पहले अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर करना। तो यहाँ पे मैंने लिया है half cup of warm milk. उसमें मैंने किया है एक खाने का चम्मच शुगर यानी चीनी। उसको अच्छे से मिक्स करना है। उसके बाद मैंने ऐड किया है एक खाने का चम्मच ईस्ट। ये एक्टिवेटेड ड्राई ईस्ट है और इसे हमें 10 मिनट के लिए साइड रख देना है फूलने के लिए। और ये 10 मिनट के बाद ईस्ट कुछ इस तरह से फूल गया था। इस बॉल में मैंने लिया है 2 कप Maida यानी all purpose flour और 1 कप चीनी पिसी हुई। उसमें मैंने वो दूध और ईस्ट वाला मिक्सचर ऐड किया है और इसे मैं अब अच्छे से गूंद लूँगी। तो यहाँ पे मैंने 1 pinch of salt add किया है और ये मैं अच्छे से गूंद रही हूँ आटा। हमें आटे को बहुत अच्छे से गूंदना है, लगभग दस दस मिनट के लिए हमें इसे अच्छे से गूंदना है। और जैसे कि हमने शुगर डाला है तो उसकी वजह से आटा आपको थोड़ा सा चिपचिपा लगेगा, आ, लेकिन कोई बात नहीं, आप Butter के हेल्प से ये आटा गूंद लें। तो यहाँ पे मैंने 1 tblspoon Butter लिया है। ये Butter रूम टेम्परेचर पर है, आ, बिल्कुल ठंडा नहीं होना चाहिए और इसे हम गूंदते जाएंगे। उस उसके बाद मैंने थोड़ा सा आटा उस पर डस्ट किया है और आटे को मैं बिल्कुल सॉफ्ट फॉर्म में ला रही हूँ। बस गूंदते गूंदते जाना है और आटा आपका बहुत अच्छे से सेट हो जाएगा। बस आपको थोड़े से पेशेंस रखने हैं आटा गूंदते वक्त। और लगभग ये मैं 10 मिनट के लिए आटा गूंद रही हूँ और ये जो हमारा आटा है वो अब रेडी हो चुका है। ये आटा ज़्यादा हार्ड भी नहीं और ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं गूंदना है। ये आ, मैंने आधे घंटे के लिए आटा रख दिया था सेट होने के लिए। उसके बाद फिर से हमें इसको एक बार और गूंदना है। ये मैंने आटे का एक पेड़ा लिया है और इसको थोड़ा सा आटा डस्ट करके मैं इसे अच्छे से बेल लूँगी।
एक सिंपल सी रोटी बनानी है हमें। रोटी ज़्यादा मोटी नहीं होनी चाहिए और ना ही ज़्यादा थिन होनी चाहिए, बिल्कुल मीडियम शेप में होनी चाहिए। और मेरे पास डोनट कटर है नहीं तो मैं ये ग्लास के हेल्प से इसका शेप बना रही हूँ। आप कोई भी इस तरह से ग्लास या तो फिर जो आपके पास जैसे कि कोई कटोरी होगी या तो फिर कोई बाउल होगा तो उसके हिसाब उसके हेल्प से आप शेप दे सकते हैं। और मेरे पास एक नोज़ल था, उसके हेल्प से मैंने वो जो छोटा वाला होल है वो किया है। और इसको मैं ढक के रख दूँगी दस मिनट के लिए और और ये फिर से इतना मोटा राइस हो गया है अच्छे से। तो अब मैंने ये तेल जो है वो थोड़ा सा गरम कर लिया है। हमें ज़्यादा गरम नहीं करना है, एकदम स्लो आंच पे ये तेल गरम करना है। और इस तरह से मैंने उसको donuts को तेल में डाल दिया है। और हमें ये donuts जो है मीडियम फ्लेम पे अच्छे से फ्राई करने हैं। अगर हम फ्लेम हाई करेंगे तो donuts अंदर से कच्चे रह जाएंगे। और कुछ इस तरह से हमें ये donuts fry करने हैं। कुछ पाँच मिनट के बाद ये इस शक्ल में आ जाते हैं। उसके बाद मैंने इसको तेल में से उतार लिया है। मैं यहाँ पे तीन टाइप के donuts बना रही हूँ। ये जो फर्स्ट बना रही हूँ मैं, ये शुगर वाला बना रही हूँ। तो बहुत आसान है ये, बस मैंने पीसी हुई चीनी ली है और उसमें मैं ये donuts जो है वो डिप कर रही हूँ और रख रही हूँ। बस ये जो चीनी वाला है, हमें जैसे ही तेल से बाहर निकालते हैं donuts तभी हम लोग, हमको उसे चीनी में डाल देना है ताकि वो चीनी अच्छे से सेट हो जाए। और ये जो है मैंने white chocolate मेरे पास था तो उसको बस मैंने मेल्ट करके उसके ऊपर लगा दिया है। अब ये मेरे पास Dark chocolate था तो Dark chocolate में भी मैं बना रही हूँ। तो बस डोनट को मैं अच्छे से डिप कर रही हूँ और साइड पे रखते जा रही हूँ। तो ये दो donuts मैंने Dark chocolate से बनाए हैं और अब मैं इसको डेकोरेट कर रही हूँ। जो white chocolate के donuts बना रहे हैं उस पर मैंने ब्लैक chocolate से डेकोरेट किया है स्पून के हेल्प से। आप अपने पसंद से उसे डेकोरेट कर सकते हो। और वो जो Dark chocolate वाला डोनट है उस पर मैंने white chocolate से डेकोरेट किया है ताकि वो कॉम्बिनेशन थोड़ा अच्छा लगे। तो आप आपकी मर्ज़ी से डोनट को डेकोरेट कर सकते हो। और ये जो है ये मैंने बस चॉकलेट के डोनट पे मैंने बस वाइट जो चोको चिप्स थे मेरे पास वो मैंने उस पर डेकोरेट किया है। और ये है हमारे donuts का फाइनल लुक। तो इतना आसान है ये donuts बनाना, बस कुछ ही देर में ये बन जाते हैं और बहुत यम्मी बहुत टेस्टी बनते हैं। ये मैंने एक डोनट जो है वो तोड़ के दिखाया है, तो आप देख सकते हो कैसे एयर पॉकेट्स बने हुए हैं और बहुत अच्छे बनते हैं ये donuts.